हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सबका थिंक I A S में। थिंक I A S में आज हम देखेंगे USA के new amendment के बारे में जो यूएस कांग्रेस लाई है। और यूएस कांग्रेस इसे लाने के बाद चाहती है कि वो इंडिया रसिया से आर्म्स फिर से ना खरीदे, नए एक्ट के तहत इंडिया को रोका जाए जिससे दूसरी कंट्रीज का इम्पैक्ट न पड़े और उनका काम भी बन जाए। तो इससे फायदा और घाटा किसका होने वाला है वो क्लियरली यहाँ पे दिख रहा है कि यूएस के जो बाइडन है उन्होंने एक अच्छी मूव चली है अपने इकोनॉमी के लिए भी, और वार टॉन समय में जब यूक्रेन के साथ रसिया का वार चल रहा है तो रसिया को रोकने के लिए भी। और यहाँ पे इंडिया को प्रॉब्लम होगा because India के सेवेंटी टू एटी परसेंट जो इक्विपमेंट्स हैं अभी भी हमारे डिफेंस के वो रसिया से आते हैं। तो आइए इसको डिटेल में देखते हैं। आप यहाँ पे ये न्यूज़ देख सकते हैं, ये the Hindu का न्यूज़ है। आखिरकार इस न्यूज़ में ये बोला गया है कि एक्चुअली में जो रसिया को रोकने के लिए किस तरह से यूएस अपने अलग अलग स्टेप्स ले रहा है, और इन सब चीज़ों को आप देखें तो वो new amendment ला करके यूएस कांग्रेस की तरफ से वो इंडिया को इंकरेज करना चाह रहे हैं कि वो जिस तरह से वेपन्स खरीदता है रसिया से अभी तक खरीदता है वो इसको रोके और फ्यूचर में वो वेपन्स यूरोपियन कंट्रीज से ले। तो आप इसमें देखेंगे कि एक्चुअली में अमेंडमेंट है क्या। ये जो अमेंडमेंट है ये एक्चुअली वो ये बोल रहे हैं कि लार्जेस्ट डेमोक्रेसीज जो है वो क्रिटिकल कंडीशन में है और इसीलिए हमें वर्ल्ड के ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी होने के साथ बिटवीन टू कंट्रीज को हमें साझा समझदारी बढ़ानी चाहिए जिससे कि हम रोक पाए। तो ये इस तरह से आप समझ सकते हैं कि एक मैनिपुलेटेड वर्ल्ड यहाँ पे क्रिएट किया गया है। और जब ये मैनिपुलेट इस तरह से USA कर रहा है तो इसके रीजंस क्लियर है अभी कि वो चाहता है इंडिया को इंडिया रसिया से वेपन्स ना ले, लेकिन अगर ऐसा इंडिया कर करता है तो इंडिया को इमीडिएट लेवल पे कितना बड़ा नुकसान हो सकता है। जबकि आप देख रहे हैं कि हमारे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के पास ऑलरेडी दो ऐसे कंट्रीज हैं जो कि हमेशा इंडिया को प्रॉब्लम क्रिएट करने के लिए तैयार है। एक तो आप जानते हैं चाइना और दूसरा उसका प्रॉक्सी स्टेट पाकिस्तान। अब यहाँ पे जब ऐसा कुछ होगा तो हमें ये देखना होगा कि एक्चुअली इकोनॉमिक बेनिफिट क्या है और इंडिया कितना डिपेंडेंट है रसिया के ऊपर। आप यहाँ देख सकते हैं ये four billion worth of military equipment जो है actually more than twenty five billion जो है फ्रॉम रसिया से इंडिया ने बाई किया है। और ये रिपोर्ट देता है Stockholm International Peace Research Institute. और ये डाटा वहां से आने के बाद एक और डाटा है जो कि दिखाता है seventy to eighty five percent जो है इंडियन मिलिट्री प्लेटफॉर्म्स जो है रशियन ओरिजिन इक्विपमेंट्स का यूज करते हैं हमारे डिफेंस के लिए। तो अगर ये आप खुद ही सोचिए अचानक से अगर रुक जाता है तो क्या इंडिया तुरंत में इतना बना पाएगा? हम आत्मनिर्भर हो रहे हैं और आज़ादी के अमृत महोत्सव पे हमने बहुत सारे इनिशिएटिव्स लिए हैं जिससे कि हम फ्यूचर में सेल्फ डिपेंडेंट हो सके डिफेंस के मामले में, पर इतना जल्दी नहीं हो सकता। इसे कम से कम अगर आप नॉर्मली भी देखो तो दस साल लग जाएंगे। और इस तरह के लॉज अगर इतने जल्दी आते हैं तो ये इंडिया के ऊपर रियली में इम्पैक्ट करेगा।
आप ये चार्ट देख सकते हैं, चार्ट में एक्चुअली ये स्टॉकहोम इंटरनेशनल पीस इंस्टीट्यूट का है, इसमें India नंबर वन पे आ रहा है और सेकंड जो है चाइना है। तो यहाँ पे जियोपॉलिटिकल इशू के लिए चाइना में चाइना ने भी एक नीड बना के रखी हुई है। आखिरकार वो किस तरह से रशिया का साथ देते हैं ये फ्यूचर में देखने लायक होगा। लेकिन अभी उन्होंने वर्ल्ड से और हथियारों के मामले में आप देख सकते हैं इक्कीस परसेंट वो अपना पूरा का पूरा जो उनका हंड्रेड परसेंट में है वो एक्चुअली वो रशिया से बाई करते हैं अभी। और अब हमें ये समझना होगा कि काटसा है क्या, countering America adversaries through sanctions act. ये इस एक्ट के तहत जब भी एक्चुअली में यू एस ने रोकना चाहा तो ऐसा करने से पहले यू एस को प्रॉब्लम हो गई, because अगर यूएसए India को रोकती है तो India को एक्चुअली काउंटर करना है चाइना को। अब काउंटर करने के चक्कर में जब India सामने आएगा तो कहीं ना कहीं यूएसए चाहता है कि India चाइना को रोके, उसके लिए India को बहुत सारे आर्म्स रखने होंगे और किसी भी काउंटर ऑफेंसिव वार के लिए तैयार रखना होगा। और ये हुआ भी, India का जो first S four hundred missile system आया वो उन्होंने एल ए सी पे डिप्लॉय कर दिया India ने। अब जब हमारे प्यारे देश ने ऐसा डिप्लॉय किया है तो इससे चाइना को एक काउंटर भी मिलता है। और अब जानते हैं कि किस तरह का कैपेबिलिटी है दोस्तों, एक मिनट में ये चार सौ मिसाइल दाग सकता है और इसकी रेंज चार सौ टू पाँच सौ किलोमीटर है। और इस रेंज में जो भी आता है तो हम उसे डीएक्टिवेट कर सकते हैं आसानी से और उन्हें आसमान में ही गिरा सकते हैं। इसलिए India के ऊपर अगर कोई भी मिसाइल चाइना की तरफ से या पाकिस्तान की तरफ से भेजी जाएगी तो हम उसका पूरी तरह से उन्हें हवा में ही मिटा के रख देंगे। तो ये एस फोर हंड्रेड की कैपेबिलिटी है, जिसकी वजह से यूएसए ने डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे एक्चुअली इस पे वेवर दिया हुआ था कि India इसे ले सकता है। अब वहीं पे आपने तुर्की को देखा होगा कि टर्की ने जब मिसाइल लिया तो उससे रोक दिया गया और उसके ऊपर सैंक्शंस लगा दिए गए यूएसए के द्वारा, जो कि ट्रेड में लगे थे उनके और आर्म्स में भी। तो सैंक्शंस लगते जिस, और जबकि वो एक नेटो मेंबर है फिर भी ऐसा हुआ। लेकिन India को स्पेशल वेवर मिला इस डोनाल्ड ट्रंप के टाइम पे दो हज़ार अठारह में, जब India ने फाइनल पेमेंट करी थी। अब हमारे पास एक आ चुका है और भी बहुत सारे आने वाले हैं, लेकिन एस फोर हंड्रेड की यहाँ पे बात नहीं हो रही है। हम बात कर रहे हैं रियली जो मिलिट्री इक्विपमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी है। हमारे पास टैंक्स हैं, आप इकहत्तर ए टैंक्स के बारे में जानते होंगे, और बहुत सारे मिसाइल सिस्टम है जो कि रशिया से उसके मटेरियल आते हैं। इवेंचुअली हमने आपने देखा होगा कि ब्रह्मोस India और रशिया का ज्वाइंट कोलैबोरेशन से बनाया गया है। तो इस तरह का जब हमारी साझेदारी है रशिया के साथ और उसमें अगर कोई रुकावट आएगी तो फ्यूचर में और प्रेजेंट में कितनी ज़्यादा प्रॉब्लम होगी आप खुद इसका अंदाज़ा लगा सकते हैं। अब united states India से चाहता क्या है? देखिए, बातें बड़ी बड़ी और काम बहुत छोटे। तो एक्चुअली सच में united states के दर्शन छोटे हैं। उन्होंने अपने थार्ड सिस्टम को बोला कि आप एस फोर हंड्रेड छोड़ दो, आप थार्ड ले लो। अगर आप थार्ड देखें कंपेरिजन में तो कहीं से भी ये एस फोर हंड्रेड को कंपेरिजन भी नहीं कर पाएगा। अब ऐसा जब वो नहीं कर सकते तो उन्होंने बड़ी बड़ी बातें बोली, डेमोक्रेसीज, वर्ल्ड फोस्टर इनोवेशन के लिए, फैसिलिटीज, टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स के लिए आपको रशिया से खरीद आपको रशिया से रोकना चाहिए खरीदने से। अब उन्होंने ये सारी चीज़ें तो चल रही है, लेकिन आपने अभी न्यूज में देखा होगा कि एफ सिक्सटीन एक्चुअली अमेरिका ने दे दिया किसको, पाकिस्तान को। अब पाकिस्तान को देने के बाद वो बोलते हैं कि हम इसे काउंटर टेररिज्म में इस्तेमाल करेंगे। आपने अभिनंदन जी के टाइम पे देखा था, जो हमारे लेफ्टिनेंट विंग कमांडर थे रशिया के मिग इक्कीस को उड़ाते हुए उन्होंने एफ सिक्सटीन का पीछा किया था। तो एफ सिक्सटीन का एक्चुअली यूज इंडिया के लिए पाकिस्तान चाह रहा है और उसके जो इक्विपमेंट्स उन्हें चाहिए भी वो यूज होगा अगेंस्ट इंडिया के। इंडिया ने इसके बारे में रिपोर्ट भी किया था, इवन उन्हें सबूत भी दिया था कि वहाँ के जो मिसाइल गिरे हैं इंडिया में, आप देख सकते हो एफ सिक्सटीन के गिरे हुए हैं। तो इन सारी चीज़ों के होने के साथ क्या हमें यूएसए का साथ देना चाहिए इसमें, वो जो कह रहे हैं, और हमें इसे किस तरह से काउंटर करना चाहिए, ये आप जरूर लिखिएगा। वैसे मेरे हिसाब से तो इंडिया को इसे अपनी इंडिपेंडेंस रखनी चाहिए, इवन आर्म्स बाइंग में, जैसा इंडिपेंडेंस अभी India U N security council में दिखा रहा है। So thank you guys, thank you for watching. अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching it.